भाई कहीं 50 लाख का स्कैम हो रहा है कि 70 लाख का स्कैम हो रहा है कि 90 लाख का स्कैम हो रहा है, मतलब स्कैम गाइस रुकने का नाम ले ही नहीं रहे हैं। और ये सारे स्कैम्स की मैं आपसे जो बात कर रहा हूं वो है डिजिटल स्पेस में, ऑनलाइन दुनिया की वजह से जो सारे स्कैम्स हो रहे हैं ना, आज इस वीडियो को देखते रहिए, लाइक और शेयर करते हुए मैं आपसे बात करने वाला हूं SIM Swapping SCAM ke baare mein. काफी लोग शिकार बन रहे हैं स्कैम का। इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, पता लगाते हैं कि आखिर ये SIM Swapping SCAM काम कैसे करता है। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। यार देखो, बात ऐसी है ना कि मतलब आप सभी को लग रहा होगा यार हमारे साथ कैसे स्कैम हो जाएगा, वो तब तक लग रहा है जब तक असली में हो नहीं जाता। बिकॉज जिस स्पीड से ये सारे स्कैमर्स आज की डेट में ऑपरेट कर रहे हैं ना, नित नए तरीके बना रहे हैं और हजारों हजारों लोगों को डेली बेसिस पे अप्रोच किया जाता है किसी न किसी तरीके के फ्रॉड के लिए। अब अच्छी बात है अगर आप अभी तक बचे हुए हो तो, और अगर एक बार स्कैम हो गया आपके साथ तो ऐसा नहीं कि दोबारा नहीं होगा, दोबारा भी हो सकता है। और अभी ये जो लेटेस्ट स्कैम चल रहा है सिम स्वैपिंग वाला, ये भैया एकदम पीक पे है और काफी लोग इसमें फंस रहे हैं। और क्योंकि ये स्कैम ही ऐसा है, मतलब यू नो आपको बिना पता चले आपके साथ में ऐसा स्कैम हो जाएगा कि मतलब क्या ही बताएं। And the simple thing is guys, the simple thing is you know how important is your phone number. मतलब आज आप कोई भी काम कर लें online, OTP is a very common trend. और वो ओटीपी कहाँ आता है? वो ओटीपी आपके नंबर पे आता है। You know, आपने चाहे ऑनलाइन कुछ एक ट्रांजैक्शन करना हो, चाहे आपको कहीं पे कुछ पेमेंट करना हो, चाहे यू नो आपने कुछ ऑर्डर करना हो, whatever it is, second layer के लिए आपके नंबर पे ओटीपी आता है। और अगर आपने ओटीपी डाल दिया सही तो भैया आप जिस भी website पे हो, जिस प्लेटफॉर्म पे, उनको लगता है कि हाँ भाई इट्स अ जेन्युइन ट्रांजैक्शन, और वो ट्रांजैक्शन आगे कंप्लीट हो जाता है। अब यहीं पे आता है SIM Swapping SCAM. कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है कि जो स्कैमर्स हैं वो आपके ऑपरेटर को अप्रोच करते हैं। कहानी ऐसी बनती है कि भाई सिम आपका खो गया है या डैमेज हो गया है सिम, और एक नया सिम इशू करवाते हैं आप ही के नाम पे, आप ही के नाम पे, जी हाँ, एक नया सिम इशू हो जाता है। अब होता क्या है, जब नया सिम इशू हो गया तो जो आपका एग्जिस्टिंग सिम जो आपके फोन में आप यूज कर रहे हो वो सिम डिसेबल हो जाएगा, वो सिम पे सर्विसेज आएंगी नहीं। और जैसे ही स्कैमर का सिम जो है वो एक्टिवेट हुआ, स्टार्टिंग के 24-48 घंटे का जो कूल ऑफ पीरियड होता है एक बार वो खत्म हुआ, उसके बाद में मैसेज भी आएंगे और सब कुछ स्टार्ट हो जाएगा। और क्योंकि ओटीपी उसी नंबर पे जाएगा तो फिर तो आप सोच सकते हो कि स्कैम किस लेवल का हो सकता है। यू नो, सबसे ज्यादा फंसने का यहाँ पे क्या वो होता है एक रीजन कि अगर आपके फोन में ना नेटवर्क नहीं आ रहा है, लेट से, मतलब आप नॉर्मल फोन यूज कर रहे हो और कॉल्स लग नहीं रही हैं या नॉट रीचेबल आ रहा है या something something is happening in. अब क्योंकि हम कनेक्ट करते हैं पचासों और तरीकों से, इंस्टाग्राम भी यूज करते हैं, व्हाट्सएप कॉलिंग भी यूज करते हैं, तो शायद हमको इतना ज्यादा फर्क ना पड़े। यू नो, हम सोचेंगे कि अरे यार पता नहीं कुछ तो दिक्कत है मेरे नेटवर्क में या कुछ तो दिक्कत है मेरे सिम में।
आपको ये सोचना चाहिए कि वो नेटवर्क इसलिए नहीं आ रहा या इसलिए वो कनेक्ट नहीं कर रहा बिकॉज क्या पता किसी और ने कहीं डुप्लीकेट सिम ना इशू करवा लिया हो। हम अगर इस पे तुरंत तुरंत एक्शन ला लें, अगर हम सोचें, क्योंकि हमारा काम तो चल रहा होता है ना व्हाट्सएप कॉलिंग से या फिर इंस्टाग्राम पे बात करके या कैसे भी है, तो अगर हम तुरंत तुरंत फीडबैक you know ना बात करें, अपना ना दिखाएं, तो यहाँ पे पक्के पक्के आपके फंसने के चांसेस। उसका रीज़न एक और ये भी है कि एक बार आपका SIM SWAP हो गया, उसके बाद मान लो आपके Bank में से किसी ने पैसे निकाल दिए या कहीं पे कुछ ट्रांजेक्शन कर दिया, तो उसका भी जो मैसेज आएगा वो कहाँ आएगा? वो आएगा उसी बंदे के पास जो आपका सिम यूज कर रहा है। तो मतलब आपको तो पता भी नहीं चलेगा अनलेस आपने ईमेल जो है वो ऑन किया और अपना ईमेल खोल के देखते भी हो जो Bank की तरफ से आता है। आपको तो कोई Bank वाला भी अगर कॉल करना चाहेगा कंफर्मेशन के लिए या उनको अगर लगता है कुछ फ्रॉड हो रहा है, तो वो भी वो कॉल उसी नंबर पर जाएगा। मतलब आप सोच रहे हो किस लेवल तक आप अपनी अथॉरिटी पूरी खो दोगे, बिकॉज आपको पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है यहाँ पे। और ये बहुत जल्दी जल्दी ये सारा स्कैम करते हैं, उसके बाद में खत्म, बाद में आप चेक करते रहो, फिर कंप्लीट एक बार तो हो गया स्कैम तो हो गया ना। तो यहाँ पे यार जो सिम स्वैपिंग वाला स्कैम है ये बहुत तेजी से चल रहा है। एक और चीज जो कि कैजुअली अक्सर हम कर देते हैं, बहुत बार हमको आधार कार्ड वगैरह किसी को शेयर करना होता है और हम ना कि ये लो आधार की फोटो खींचा भेज दिया, ये वो हमारी आईडी की कॉपीज ऐसे ही भेज देते हैं। कई बार हमको मतलब you know दिमाग में ख्याल भी नहीं आता कि भैया इसका क्या क्या मिसयूज हो सकता है। तो आपसे रिकमेंडेशन ये है कि आपका आधार भी अगर आप देखोगे ना तो उसके अंदर एक एनक्रिप्टेड वाला फॉर्मेट आपको मिलता है, अगर आप डिजी लॉकर के अंदर देखते हो, जहां पे केवल लास्ट की फोर डिजिट्स आर विजिबल, बाकी पूरा का पूरा नंबर जो है वो एक्स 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 करके हाइड किया हुआ होता है। या अगर आप किसी को अपना बाकी आईडी भी भेजो तो पहले क्लैरिटी रखो कि भैया किसको भेज रहे हो, कहाँ भेज रहे हो, बिकॉज वो आप ही के आईडीज को यूज करके आप ही के नाम पे वो डुप्लीकेट सिम जब इशू करवाएंगे, then just think about the level of you know scam जो आपके साथ में हो सकता है। कई बार तो आपके बारे में इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे कि अच्छा आपका नंबर क्या है, कुछ बेसिक डिटेल्स क्या है, आपके एक बार आपको आईडी वाईडी मिल गई, उनको इतनी इंफॉर्मेशन चाहिए जितनी टेलीकॉम ऑपरेटर को चाहिए कंफर्म करने के लिए कि हाँ आप ही वो इंसान बोल रहे हो, आप ही वो यूजर हो। और भैया ऐसे India में करोड़ों करोड़ों यूजर्स हैं और आप सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा you know easy रहता होगा इन स्कैमर्स के लिए लोगों के नाम पे डुप्लीकेट सिम्स को निकलवाना। तो SIM Swapping SCAM जो है इससे बचने के लिए eSIM जो है वो डेफिनेटली काफ़ी हेल्पफुल है, बिकॉज eSIM के अंदर आपका बायोमेट्रिक आप लगा सकते हो, उनको इतना you know easy नहीं है कॉपी करना और उनको इशू करवाना। तो sometimes I think eSIM can help, sometimes आप अगर अपने डॉक्यूमेंट्स को ढंग से संभाल के रखते हो वो डेफिनेटली हेल्प कर सकता है। तीसरी चीज़, अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क ना आए तो भैया पागल हो जाओ, मतलब मजाक नहीं कर रहा हूँ, तुरंत तुरंत जो आप एक्शन ले सकते हो वो लेना स्टार्ट कर दो, बिकॉज आपके लिए कैजुअली होगा ये सोचना कि अरे चल नेटवर्क नहीं आ रहा, चल आ जाएगा, कोई दिक्कत आ गई होगी, वॉट एवर।
But on a serious note, you never know कि आपका सिम कहीं डुप्लीकेट हुआ घूम रहा हो। तो ये सब चीज़ों पे आप एक्शंस लोगे तो बचे रहोगे। और अगर अ, ऐसा कुछ भी कोई कॉल वॉल करता है तो भैया <laughs> डोंट एंटरटेन, बिकॉज क्या पता वो कॉल पे आपसे क्या बात करके क्या इन्फॉर्मेशन निकलवा रहे हैं और बाद में सिम आपको सीधा क्लोन हो रहा होगा। और अगर कहीं शिकार में फंस भी जाते हो तो you know the helpline number, dial it instantly which is 1930, the domain is cyber crime dot G O V dot I N. और फैलाओ इस वीडियो को चारों तरफ और स्पेशली अपने घर में रिलेटिव्स के पास, बिकॉज ये लोग सभी को टारगेट कर रहे हैं और काफ़ी लोग डेली बेसिस इनका शिकार होते हैं और पता भी नहीं चलता, अपनी मेहनत की कमाई लुटवा बैठते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।